आप भी अपने जीवन में संकटों का सामना कर रहे हैं, तरक्की नहीं हो रही है या फिर बीमारियों से हैं परेशान, पैसे बच नहीं रहे हैं, ऐसी कई तरह की परेशानियों की जड़ सिर्फ एक होती है और वो है हमारी रसोई का वास्तु दोष। तो आज की video बहुत खास होने वाली है, पूरा video देखें, आप सबको बहुत लाभ मिलेगा। नंबर वन, यदि आपकी रसोई उत्तर या उत्तर पूर्व दिशा में है तो नकारात्मक वाइब्स को कम करने के लिए बस चूल्हे के ऊपर एक बृहस्पति क्रिस्टल पिरामिड चिपकाएं। नंबर टू, चूल्हे को दक्षिण पूर्व दिशा में रखना चाहिए। यदि इस दिशा में चूल्हा रखना संभव नहीं हो तो वास्तु दोष को दूर करने के लिए चूल्हे के विपरीत दीवार पर तीन जिंक पिरामिड का एक सेट चिपका दें। नंबर थ्री, यदि आपका किचन मुख्य प्रवेश द्वार या बाथरूम के दरवाजे की ओर है तो किचन की छत पर केवल 50 मिमी का क्रिस्टल लटकाएं। नंबर फोर, अगर आपका किचन ईशान कोण में है तो वास्तु दोष को दूर करने के लिए किचन की दीवारों को लेमन येलो शेड में पेंट करें। नंबर फाइव, हर रसोई के वास्तु दोष को ठीक करने का एक आसान तरीका है तेल का दीपक या दिया जलाकर और उसे रसोई के पास रखना सुनिश्चित करें। खाना पकाने का चूल्हा हमेशा दक्षिण पूर्व के कोने में रखा जाए। अब कोई पूछेगा किचन का वास्तु दोष बताएं तो आपके पास जवाब आसानी से होगा। नंबर सिक्स, अगर आपका किचन दक्षिण पश्चिम दिशा में है तो किचन के ईशान कोण में मां अन्नपूर्णा की तस्वीर लगाएं। नंबर सेवन, आपको अपने किचन के सिंक को चूल्हे से दूर रखना चाहिए, लेकिन उल्लंघन के मामले में सिंक और स्टोव के बीच में एक स्पष्ट क्रिस्टल रॉक क्रिस्टल रखें। नंबर एट, यदि आपके विद्युत उपकरण दक्षिण पूर्व दिशा में नहीं रखे गए हैं तो ओवन जैसे किसी भी विद्युत उपकरण के पास मंगल क्रिस्टल पिरामिड चिपका दें। अगर ये tips आपको पसंद आई हो तो video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और इस video को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिएगा ताकि वो भी इसका लाभ उठा के अपने जीवन को खुशहाल बना सकें। अगर घर बैठे आप भी एक हाउसवाइफ होते हुए अच्छा इनकम करना चाहती हैं जेन्युइन तरीके से तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए या फिर मेरे इंस्टाग्राम आईडी को फॉलो करके वहाँ पे अपना कमेंट छोड़िए, आपको आगे की जानकारी वहाँ से मिल जाएगी। video पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।